आप सभी लोगों को मालूम होगा कि हमारे देश में पांच राज्यों में आपके चुनाव हैं। कहाँ कहाँ चुनाव हैं विधानसभा के? आप देखते हैं, एक तो है आपका असम में, उसके बाद आप देखेंगे तो आपका पश्चिम बंगाल हो गया और काफ़ी यहाँ गर्मा गर्मी चल रही है, समझ रहे हैं। उसके बाद आप जाएंगे तो पुडुचेरी में भी आपका चुनाव है और उसके बाद आप लोग तमिलनाडु और केरल, इन पांच राज्यों में आपको चुनाव देखने को मिलेगा। और एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए, आपकी अधिकार अधिक से अधिक मतलब आप लोग जिन्हें चुनते हैं उनमें से अधिक आपके दागी ही मिलेंगे, यानी कि अपराधी मिलेंगे। अपराधी कहने का मतलब क्या है, आप समझिए, या तो बलात्कारी होंगे या या डकैत होंगे। और आप समझिए कि इनसे उम्मीद क्या रख सकते हैं आप लोग आगे, ये जिस माहौल में ढले हुए हैं उन्हीं उसी जैसा काम करेंगे। इसलिए आप देखते हैं कि जनता एक तरह से आप समझ सकते हैं स्थिति बनी हुई है। और मुझे अच्छी सी बात है कि इसमें अगर नारों जिस देश देखने से काम हो जाए, शब्दों से काम हो जाए, तो मुझे उस क्षेत्र में काम करने की जरूरत ही नहीं है। चुनाव अगर आप सोचिए बातों से जीत रहे हैं तो काम करने की कोई जरूरत भी तो नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग। अब दिल्ली का आप लोग देख लीजिए, काम के नाम पर वोट हुए थे और मैं मुझे लगता है कि इसमें उसका पक्ष लेना या ना लेना ये अलग बात है बिल्कुल। अगर आपको लगता है कि अरविंद केजरीवाल ने काम नहीं किया है तो मुझे लगता है कि आप सच का सामना नहीं कर सकते हैं। वो कहते हैं ना कि सूरज को यानी कि सूर्य को और सच को दबाया नहीं जा सकता है, वो अपने टाइम पर एक तरह से निकल जरूर आएगा, समझ रहे हैं। तो आपने देखा है कि बेहतर स्कूल हैं आपके दिल्ली में, बेहतर स्वास्थ्य की सुविधाएं भी हैं। बाकी राज्यों का हाल आप लोग देखिए, अभी रिजल्ट आया था कुछ समय पहले तो कहा जा रहा है कि प्राइवेट स्कूलों से बेहतर रिजल्ट रहा है सरकारी स्कूलों का। आप समझ सकते हैं कि, और आप समझिए कि सभी, कोई गरीब हो अमीर हो, उसकी ज़रूरतें क्या है, आधारभूत ज़रूरतें तो आप समझ सकते हैं कि स्वास्थ्य की व्यवस्था हो। एक गरीब को सबसे ज़्यादा आप देखते हैं स्वास्थ्य पर बर्बाद होता है, फिर अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाता है। अगर आप समझिए कि ये दोनों सुविधाएं मिल जाएं तो मुझे लगता है काफ़ी हद तक आप समझिए कि गरीब भी अमीर मतलब सपने देखने लायक तो बन ही जाएगा, ठीक है। तो दो संस्था है आपकी, एक है नेशनल इलेक्शन वॉच और दूसरी है आपका एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स। इसके द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई है और कहा है कि ये जहां आपके चार पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, इसमें से आप देखेंगे टोटल 6318 उम्मीदवारों में से आप देखेंगे ग्यारह सौ उम्मीदवार, उम्मीदवारों पर आपराधिक केस दर्ज हैं, आपराधिक मामले दर्ज हैं। और ये तो आप लोग समझ सकते हैं कि जिनके ऊपर आप समझिए कि केस एक तरह से हो गया उनका है, और असल में उनकी क्या स्थिति होगी आप लोग बेहतर समझ सकते हैं। और हमारे देश की आप समझिए कानून व्यवस्था की स्थिति आप लोग बेहतर समझते हैं, ठीक है। तो इससे मुझे लगता है कि इस तरह के क्वेश्चंस आपके बनते रहते हैं और क्वेश्चंस ना बने। आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा, राजनीति का अपराधीकरण। इसमें आपके लिखित लिखित मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस आ सकता है और आपसे कहीं भी पूछा जा सकता है। और मैं कहता हूँ कहीं ना पूछे तब आपको अपनी दैनिक जीवनचर्या में कम से कम इतनी देश दुनिया की खबर तो होनी चाहिए, ठीक है। तो आप देखेंगे इन सभी राज्यों के बारे में आप लोग देख सकते हैं, ये सभी राज्य। और याद रखिए इस तरह के राज्यों को आप लोग कंठस्थ याद रख लीजिए, क्योंकि आपने देखा होगा कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, या आपसे पूछ लेगा पश्चिम बंगाल की कितने राज्यों से सीमा लगती है, असम की कितने राज्यों से सीमा लगती है। तो इन सभी को आप लोग एक तरह से याद रखिएगा। हाल ही में नेशनल इलेक्शन वॉच और एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के अनुसार असम, केरल, पुदुचेरी और तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव में 6318 उम्मीदवारों में से कम से कम एक हज़ार एक सौ सत्तावन उम्मीदवारों पर आपराधिक मामले दर्ज किए गए हैं। आप लोग अपने लोकसभा सदस्य देख लीजिए, आधे से अधिक आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे वहां दागी, ठीक है। और कई आप लोगों ने मंत्रियों के नाम सुने होंगे, कई के आपने नाम सुने होंगे कि इन्होंने बलात्कारी में इनका नाम आया हुआ है, उनकी पार्टियों की अगर सत्ता होती तो बच जाती है। यूपी का आप लोगों ने एक केस सुना होगा, विधायक को देखा है कि एक लड़की के पूरे परिवार को ही खत्म करवा दिया। एक कोई आपके बाबा हुआ करते थे, कौन से चिन्मयानंद थे, कौन से थे, उनका हाल आप लोगों ने देखा है। देखिए कोर्ट क्या है कि हमारा Supreme Court ही है और भी हाई कोर्ट जो भी हो, ये सभी सबूतों के आधार पर चलते हैं और जब आप सबूत मिटा दोगे तो क्या आधार रहेगा, ठीक है। भारत में लोकतंत्र शासन और चुनावी सुधार के लिए 2002 से एक न्यू नामक, यानी कि यही है नेशनल इलेक्शन वॉच नामक राष्ट्रव्यापी अभियान चल रहा है और जिसमें 1200 से अधिक गैर सरकारी संगठन और ऐसे ही अन्य नागरिक संगठन शामिल हैं। एडीआर की बात करें तो एडीआर एक गैर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना 1999 में हुई थी और ये नई दिल्ली में आपकी संस्था है। इस तरह की संस्थाओं से आपके प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है, ठीक है। राजनीति के अपराधीकरण की बात करें हम लोग तो आप लोग देखिए कुछ समय पहले आप लोग मूवियों में देखते थे कि एक नेता को चुनाव जितवा देते थे गुंडे, इस तरह के जो गुंडे हुआ करते थे वो नेताओं को चुनाव लड़ जितवाने का काम करते थे। लेकिन आप सोचिए उनके में भी दिमाग आ गया, उन अपराधियों के में भी दिमाग आया, उन्होंने सोचा कि मैं दूसरे को चुनाव जितवा सकता हूं तो इससे अच्छा है कि मैं ही चुनाव जीत जाऊंगा। और जब वो चुनाव जीत जाएंगे तो वो किस तरह की नीतियां बनाएंगे आप बेहतर समझ सकते हैं। वो तो अपने हिसाब से एक तरह से समझिए कि नीतियां बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे, ठीक है। आप समझिए चंदा देने को आप समझ समझ सकते हैं कि आरटीआई में क्यों नहीं लाया गया, क्योंकि उनकी पोल खुल जाएगी, ठीक है।
इसका अर्थ है कि राजनीति में अपराधियों की बढ़ती भागीदारी से है, यानी अपराधी चुनाव लड़कर सांसद, संसद या राज्य विधानमंडलों में सदस्यों के रूप में निर्वाचित हो सकते हैं और यह मुख्य रूप से नेताओं और अपराधियों के बीच साठगांठ के कारण होता है। और मैं भी आप लोगों को बता दूँ कि देखिए, जनता की मुझे लगता है कि नेताओं से ज़्यादा बड़ी गलती है। आप समझिए, अगर कोई ईमानदारी से आपके लिए काम कर रहा होगा तो आप उसे चुनाव में नहीं जिताएंगे, समझ रहे हैं आप लोग। और आपने देखा होगा एक दो मर्डर की होगा, उसे आप लोग जरूर वोट दे देंगे। मैं कई ऐसे सांसदों को जानता हूं, कई ऐसे विधायकों को देखा है मैंने और जानता हूं, पढ़ा उनके बारे में कि आप समझिए कि जिनकी शक्ल नहीं देखी है जनता ने, किसी गांव में मतलब झांकने के लिए नहीं जाते हैं, वो भी चुनाव जीत जाते हैं। एक पार्टी का एक सिंबल रहता है, उसी पर वोट दे देते हैं और जो लोकल का काम करता रहता है, जो 24 घंटा उनकी मदद करता है, उसे हरा देते हैं। तो ये तो हमारे वोटरों का हाल है, समझ रहे हैं। हम लोग एक धर्म के नाम पर वोट दे देते हैं, जाति के नाम पर वोट दे देते हैं और उसी का हम परिणाम भुगत रहे हैं। देखिए, नेताओं को कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप समझ सकते हैं कि जनता का क्या हाल है। और जो इस तरह के वोट देते हैं उनके परिवार में कभी झांक के देखिए, बच्चों की कोई स्थिति अच्छी नहीं है और उस गरीबी में दबल मतलब वहीं रह जाते हैं। काम के नाम पर वोट हूं, मैं कहता हूं शिक्षा, स्वास्थ्य और का इस तरह के जो भी काम है, इन पर अगर वोट हो जाए, इन पर राजनीति आ जाए, हाँ, तो हमारा देश बहुत से बहुत आगे निकल चुका होता अभी तक। आप देखिए, एक सत्तर साल, सत्तर बहत्तर, आप समझिए जब से आज़ादी हुई है तभी से आप देखते होंगे कि कोई पार्टी कहती रहती गरीबी हटाओ, कोई हिंदू मुस्लिम, तो एक तरह से इन्हीं पे काम हो जाता है, इसलिए उन्हें काम भी नहीं करना पड़ता है। ठीक है। और आगे अगर हम लोग बात करें आपराधिक उम्मीदवारों की अयोग्यता का कानूनी पहलू, तो भारतीय संसद में, संविधान में संसद या फिर विधानसभाओं के लिए चुनाव लड़ने वाले किसी व्यक्ति की अयोग्यता के विषय में कोई उपबंध नहीं किया गया है। यानी कि कोई अगर डकैत है वो भी चुनाव लड़ सकता है, कोई मर्डर किए हुए है वो भी चुनाव लड़ सकता है। लेकिन आप देखेंगे लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में विधायिका का चुनाव लड़ने के लिए किसी व्यक्ति को अयोग्य घोषित करने के मानदंडों का उल्लेख किया गया है। इसे जरूर आप लोग याद रखिए। और आप लोग कई ऐसे विधायकों को जानते होंगे, कई ऐसे सांसदों को जानते होंगे जो जेल में बैठकर भी चुनाव जीत जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितनी भयानक स्थिति बनी हुई है। इस अधिनियम की धारा केवल मुकदमा चल रहा और दोष अभी सिद्ध नहीं हुआ है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उन पर लगा आरोप कितना गंभीर है। इसका इस पॉइंट, इस लाइन का मतलब सीधा सा इतना है कि मान लीजिए कि आपने किसी नेता पर एक तरह से हत्या का केस चल रहा है, ठीक है, वो जेल में है और वो क्या कर देता है कि उस पर अभी देखिए Supreme Court में फैसला नहीं आया, उसे सजा नहीं हुई है और उसने किया हुआ है, कितना भी गंभीर आरोप है कि इसने हकीकत में किया है, लेकिन Supreme Court का या फिर किसी न्यायालय का निर्णय नहीं आया तो वो चुनाव लड़ सकता है, वहां रोक टोक कोई नहीं है, ठीक है। इस अधिनियम की धारा आठ एक और आठ दो के अंतर्गत प्रावधान है कि यदि कोई विधायिका सदस्य, सांसद अथवा विधायक हत्या, बलात्कार, आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने जैसे अपराधों में लिप्त है तो उस उसे इस धारा के अंतर्गत अयोग्य माना जाएगा एवं वर्ष छह वर्ष की अवधि के लिए अयोग्य घोषित किया जाएगा। लेकिन मुश्किल से आप समझिए कि होता है इस तरह का, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। अपराधीकरण के अगर कारण की हम लोग बात करें तो राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम में संशोधन के बावजूद राजनीतिक दलों के बीच एक सामान्य सहमति बन गई है जो संसद को राजनीति के अपराधीकरण को रोकने के लिए मजबूत कानून बनाने से रोकती है। और आप देखते हैं कि हर पार्टी चाहती है कि हमारे में कोई अगर मर्डर किए हुए होगा तो उसे अपनी अपनी तरफ खींचने का काम करती है। किसी गुंडे को आप लोग देख लीजिए, पहले आप समझिए कोई पार्टी दूध की धुली नहीं है एक तरह से, कोई कम चोर है तो कोई ज्यादा चोर है, ठीक है। कार्यान्वयन कार्यान्वयन का अभाव, राजनीति में अपराधीकरण को रोकने के लिए बने कानून और निर्णयों के कार्यान्वयन की कमी के कारण इसमें बहुत मदद नहीं मिल रही है। देखिए आप समझिए कि कितने भी कानून आ जाएं, अगर वो जमीन पर सही से लागू नहीं हो पा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति बनी हुई है। एक है आपका संकीर्ण स्वार्थ, राजनीतिक दलों द्वारा चुने गए उम्मीदवारों के संपूर्ण आपराधिक इतिहास का प्रकाशन बहुत प्रभावी नहीं हो सकता है, क्योंकि मतदाताओं का एक बड़ा हिस्सा जाति या धर्म जैसे सामुदायिक हितों से प्रभावित होकर मतदान करता है। और आप समझिए कि इसमें जनता भी उतनी भागीदारी है। अगर आप सोचते हैं कि पाप है, अगर काम नहीं करना पाप है, तो उसके पापी के हकदार भी आप लोग हैं, उतना ही हैं जितने कि नेता हैं। मुझे लग, मुझे लगता है कि नेताओं से ज़्यादा हैं हम लोग। हमें मालूम है कि इस तरह के नेता हैं, फिर भी हम लोग उन्हें वोट दे देते हैं। एक है आपका बाहुबल और धन का उपयोग। गंभीर आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों के पास अक्सर धन और संपदा काफी अधिक मात्रा में होती है, इसलिए वे दल के चुनावी अभियान में अधिक से अधिक पैसा खर्च करते हैं और उनकी राजनीति में प्रवेश करने तथा जीतने की संभावना भी बढ़ जाती है। आप समझिए कि एक आप सीधे साधे हैं, आप चुनाव लड़ लिए और दूसरी तरफ आप एक हत्यारा है, कोई मर्डर किए हुए है, उसके पास स्वाभाविक सी बात है कि अगर ईमानदारी से आप काम करते हैं तो मुश्किल से आप खर्च चला पाएंगे। ये आज की सच्चाई है, ठीक है। तो एक तरफ आप देखेंगे आपके पास पैसे बांटने के लिए नहीं है, चुनाव में वोटर खरीदने के लिए नहीं है, उसके पास है, तो ये भी देखा जाता है। और इसके अतिरिक्त कभी-कभी तो मतदाताओं के पास कोई विकल्प नहीं होता है, क्योंकि सभी प्रतियोगी उम्मीदवार आपराधिक प्रवृत्ति के होते हैं। यानी कि आप समझिए कि आपके सामने सभी चोर हैं, फिर आपके पास क्या ऑप्शन बचा हुआ है। अब आप में से कई लोग कहेंगे नोटा, लेकिन नोटा का कोई ज़्यादा महत्व नहीं है। अगर नोटा आप समझिए कि सभी प्रतिनिधियों से ज़्यादा वोट आते हैं तब भी चुनाव रद्द नहीं होता है।
ठीक है, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें इस राजनीति में अपराधियों के कारण प्रभाव क्या पड़े हैं, तो उसे भी आप लोग देख लीजिए। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के सिद्धांत के विरुद्ध है, इसीलिए आप देखते हैं कि हमारी डेमोक्रेसी इंडेक्स या लोकतंत्र में जो भी आपका सूचकांक आता है उसमें हम लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। ठीक है, एक अच्छे एक अच्छे उम्मीदवार उम्मीदवार का चुनाव करने के लिए मतदाताओं की पसंद को सीमित करता है। यह स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लोकाचार के खिलाफ है और जो लोकतंत्र का आधार है। फिर आप देखेंगे सुशासन पर प्रभाव। प्रमुख समस्या यह है कि कानून तोड़ने वाले ही कानून बनाने वाले बन जाते हैं और इससे सुशासन स्थापित करने में लोकतांत्रिक प्रक्रिया की प्रभावकारिता प्रभावित होती है। अब मान लीजिए कि मैं बैठा हुआ हूं, ऐसा ना हो तो अच्छा है, लेकिन फिर भी मान लीजिए, मान में मानने में क्या जा रहा है, हम लोग बड़े दसवीं बारहवीं में मानते थे ना मैथ में, तो वही मान लीजिए। तो मुझे अगर आप समझिए कि किसी नीति के कारण फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा, और किसी कानून, ऐसा कानून मैं लाना चाहता हूं जिससे मुझे ही जेल होगी, तो मैं किस लिए कानून बनाऊंगा? समझ रहे हैं? भारतीय लोकतांत्रिक प्रणाली में यह प्रवृत्ति यहाँ के संसाधनों की, संस्थानों की प्रकृति और विधायिका के चुने हुए प्रतिनिधियों की गुणवत्ता की खराब छवि को दर्शाता है। फिर आप देखें कि लोक सेवकों के कार्य पर प्रभाव, इससे चुनाव के दौरान और बाद में काले धन का प्रचलन बढ़ जाता है, जिससे समाज में भ्रष्टाचार बढ़ता है और लोक सेवकों के काम पर असर पड़ता है। एक बात आप लोगों ने देखा होगा कि जब लोकपाल आया तो कहा जा रहा था कि भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, लेकिन अभी भी आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। समझ रहे हैं? मुझे लगता है कि जब तक सभी अगर उसमें सम्मिलित ना हो, उसे साफ करने में एक तरह से सभी ना कोशिश करें, मुझे नहीं लगता है कि हट सकता है। अभी आपने देखा है स्वच्छ भारत अभियान कितना सफल रहा है, क्योंकि हर व्यक्ति ने निचले तबके से लेकर ऊपर ऊपरी तक के, के जो भी लोग रहे हैं सभी ने भागीदारी दी है। प्रधानमंत्री का मैं कहता हूं कि पाँच परसेंट योगदान बहुत से बहुत आप इसका श्रेय दे सकते हैं, बाकी मैं पंचानवे परसेंट एक तरह से आप कह सकते हैं जनता की भागीदारी रही है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को देखना होगा। सामाजिक भेदभाव को बढ़ावा, यह समाज में हिंसा की संस्कृति को प्रोत्साहित करता है और भावी जनप्रतिनिधियों के लिए एक गलत उदाहरण भी प्रस्तुत करता है। राजनीति के अपराधीकरण पर अंकुश लगाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के हालिया कदम भी रहे हैं, कुछ सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय रहे हैं, उन्हें भी आप लोग देख लीजिए। सर्वोच्च न्यायालय के बारे में बात करूं तो आप जानते हैं कि इस हमारे Supreme Court की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 को। और आर्टिकल 124 जो देखते हैं Supreme Court से ही संबंधित है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। तो सर्वोच्च न्यायालय ने फरवरी 2020 में राजनीतिक दलों को विधानसभा और लोकसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों के संपूर्ण आपराधिक इतिहास को प्रकाशित करने का आदेश दिया, साथ ही उन कारणों को भी जिन्हें जिनसे उन्हें अपराधीकृत करने के लिए मजबूर होना पड़ा था।
आप समझिए, ये भी कहा गया था इस निर्णय में कि कि जो भी पार्टी टिकट देती है किसी उम्मीदवार को, उसका पूरा बायोडाटा कि उसने क्या क्या किया है, अपराधी है या नहीं है, सब कुछ अपनी साइट पर एक तरह से अपलोड करना होगा और वहाँ के न्यूज़पेपर में भी एक तरह से छपवाना होगा, लेकिन अभी तक आप लोग नहीं देखते हैं। तो ये भी आप समझ सकते हैं कि इस तरह के निर्णय मध्यम परिवार और निम्न परिवार लोगों के लिए होते हैं, राजनीतिक पार्टियों के लिए आप समझ सकते हैं कोई नियम कानून नहीं होते हैं। और यही आप लोग देख देख रहे होंगे कि देश भर, देश में पूरा कोरोना छाया हुआ है और जहां आपके एक तरह से चुनाव है, क्या चल रहा है। न्यायपालिका न्यायालय ने पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संघ 2018 में राजनीतिक दलों को अपने उम्मीदवारों के लंबित आपराधिक मामलों को ऑनलाइन प्रकाशित करने का भी निर्देश दिया था, लेकिन ये भी अभी तक नहीं हो पाया। ठीक है, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसमें अगर बात करें तो चुनाव सुधार पर बनी विभिन्न समितियां भी हैं, जिनमें आप दिनेश गोस्वामी इंद्रजीत समिति ने राज्य चुनावी खर्च वहन किए जाने की सिफारिश की, जिसमें काफी हद तक चुनाव में काले धन के उपयोग पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी और परिणाम स्वरूप राजनीति के अपराधीकरण को सीमित किया जाएगा। तो इनको भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है कि चुनाव सुधार से संबंधित समिति कौन कौन सी है, तो दिनेश गोस्वामी इंद्रजीत समिति। देखिए, मैं पहले भी बता रहा हूं कि एक तरह से आप समझिए कि ऊपर से नियम कानून बने हुए हैं लेकिन नीचे लागू ही नहीं हो रहा है। ठीक है, एक स्वच्छ चुनावी प्रक्रिया हेतु राजनीतिक पार्टियों के मामलों को, को विनियमित करना आवश्यक है, जिस जिनके जिन जिसके लिए निर्वाचन आयोग को मजबूत करना जरूरी है। आप जानते हैं कि निर्वाचन आयोग हमारा, जैसे भारत का निर्वाचन आयोग, राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग, इसकी स्थापना की बात करें तो 25 जनवरी 1950 को हुआ था और ये आर्टिकल तीन सौ चौ-, तीन सौ चौबीस है जो आपका, इसी से संबंधित है चुनाव आयोग से। ठीक है, और लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, ये सभी चुनाव आपका राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग करवाता है। और जो लोकल आपकी बॉडी का चुनाव होता है ना, ये आपकी राज्य में, हर राज्य में आपका अपना अपना चुनाव आयोग होता है। ठीक है, मतदाताओं को चुनाव के दौरान धन, उपहार जैसे अन्य प्रलोभन के प्रति सतर्क रहने की आवश्यकता है। भारत के राजनीतिक दलों की राजनीतिक आपराधिक और अपराधीकरण और भारतीय लोकतंत्र पर इसके बढ़ते हुए हानिकारक प्रभावों को रोकने के प्रति अनेच्छा को देखते हुए यहाँ के न्यायालयों को अब गंभीर आपराधिक प्रवृत्ति वाले उम्मीदवारों के चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाने जैसे फैसले पर विचार करना चाहिए। अब देखिए आगे क्या होता है आप लोग, इसीलिए तो कहता हूँ कि कोई न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहा करिएगा, कम से कम देश दुनिया की खबर से जुड़े तो रहें रहा करिएगा, और इन्हीं से आपके क्वेश्चंस भी बन जाते हैं। ठीक है, तो ये सब आप लोग याद रखिए। और मुझे लगता है कि लोकल काम पर वोट दिया करिएगा, जो आपके चौबीस घंटा आप लोगों की मदद करता रहा हो या आपके साथ जुड़ा हो, ठीक है। ऊपर से आप समझिए कि किसे भी जिता दीजिए आप लोग, ऊपर वाला कभी नहीं आएगा आपके पास, आपका लोकल का ही आएगा जो आपके साथ हर समय दुख हो फिर चाहे सुख हो साथ रहे, फिर आपका मन, ठीक है। तो यही कहानी है आपकी राजनीति में अपराधीकरण की।